So welcome back to my channel जिसका नाम है Educationgym. कैसे हैं आप सब? तो आज है फर्स्ट अप्रैल, फूल नहीं बनाऊंगा। याद होगा आपको, मैंने बोल दिया था एक तारीख से आपकी क्लासेस स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो BCOC-131 financial accounting B com general first year बच्चों का है, आपकी स्टडी स्टार्ट है आज से, ठीक है। एट्टी प्लस मार्क्स के लिए हम फाइट करेंगे, ओके। एट्टी प्लस इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखो आप कितना भी लिख के आओ, हार्ड टू हार्ड चेकिंग उस बेसिस पे नहीं होती है कि आपके अच्छे मार्क्स मिले, बट एट्टी प्लस गारंटीड मिलेगा, ओके। तो उस चीज़ के लिए फ़ाइट करेंगे। तो आप सब निकाल लो अपने रजिस्टर और पेन निकाल लो, ठीक है, क्योंकि आपको नोट डाउन साथ के साथ करना होगा, या आप वीडियो को बाद में भी देख सकते हो नोट डाउन के लिए, बट समझना ज़रूरी है, ठीक है। फर्स्टली आप रजिस्टर निकालो और पेन ले लो, नोट्स बना लो अभी साथ के साथ। जो जो चीज़ें आपको बताऊंगा वो चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लस आपको ये चीज़ भी बता देता हूँ कि आपके असाइनमेंट का डेट लास्ट हो गया है थर्टीथ ऑफ अप्रैल, तब तक सबमिट करवा दो, अच्छे से बना के सबमिट करवा दो। मार्क्स बहुत ज़रूरी है, उसके भी थर्टी परसेंट आपको मिलते हैं असाइनमेंट के में से, ओके। तो FINANCIAL ACCOUNTING जो कि आपका सब्जेक्ट है, इसके अंदर आपको ब्लॉक दो है, डिवाइडेड है आपका block one and block two. Block one में जो आपके आते हैं यूनिट वाइज है, unit one two three four, and block two में unit five six and seven है, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट है आपका nature and scope of accounting, next है accounting process and rules, then है accounting principles, then accounting standards, ठीक है। ब्लॉक टू में आपके जो कि यूनिट फाइव सिक्स एंड सेवन है, journal and ledger, subsidiary books and trial balance, okay. अ, एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, एग्ज़ाम पैटर्न भी आपको समझाऊंगा, हर चीज़ लेके चलूँगा एग्ज़ाम तक, मीन्स आपको इस तरीके से प्रिपेयर कर दूंगा कि आप क्वेश्चन पेपर देखो तो आप ईज़िली कर दो, ठीक है। आप पहले हंस दो कि हाँ आपको हर एक क्वेश्चन आता है, देन स्टार्ट हो। तो तीन घंटे का एग्ज़ाम हो चाहे दो घंटे का हो, आप डेढ़ दो घंटे के अंदर कंप्लीट करके बैठ चुके होगे, ठीक है। इस चीज़ की स्ट्रैटेजी को पहले से लेके चलेंगे तो पढ़ाई स्टार्ट कर दो दोस्तों, ठीक है। पहला यूनिट वन, फैक्ट चीज़ बता रहा हूँ, इस चैप्टर से क्या चीज़ है इंपॉर्टेंट, इसका मोटिव मेन यही है इस चैप्टर को पढ़ने का, nature and scope of accounting, ठीक है। अकाउंटिंग के स्कोप क्या है, नेचर क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है अलग-अलग पार्टीज़ में, ओके। मीन्स अकाउंटिंग यानी आपके बिजनेस सेक्टर में या जहाँ भी अकाउंट्स यूज़ हो रहा है उसके स्कोप्स क्या-क्या हैं, इंपॉर्टेंस क्या है उसको करने के, इन सब चीज़ों के।
इस चैप्टर के अंदर हम जो पॉइंट डिस्कस करेंगे वो है इंट्रोडक्शन ACCOUNTING के, नीड्स क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, डिफाइन कैसे करेंगे, स्कोप क्या है, book keeping, accounting and accountancy क्या है। अकाउंटेंसी एंड ACCOUNTING एक ही चीज़ है, बस ACCOUNTING जो आपका है वो ज़्यादा पॉपुलर पार्ट हो गया है नाम से। Okay, users of financial accounting information, branches of accounting, advantages of accounting या डिसएडवांटेज जिसे हम लिमिटेशंस कहते हैं, बेसिस पढ़ेंगे हम ACCOUNTING के कैश बेसिस पे, एक्रुअल बेसिस पे। Qualitative characteristics of accounting information, इस पर गोला सर्कल लगा लेना, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। फंक्शंस ऑफ ACCOUNTING, ठीक है। तो ये सारे चैप्टर्स के अंदर के पार्ट हैं जिसको आपको मैंने पहले ही बता दिया है। तो नोट डाउन साथ के साथ करते रहो ताकि आपको हर एक पार्ट डिस्क्राइब करते रहूँ एंड आपको अच्छी तरीके से समझ भी आए, एग्ज़ाम तक आपको हर चीज़ याद रहे पैटर्न वाइज, ठीक है। तो जिस तरीके से मैंने बताया है उसी तरीके से आप एग्ज़ाम में दोगे, बेस्ट रहेगा, ठीक है। क्योंकि आपसे बुक की लैंग्वेज हर किसी को पता है, ठीक है। एग्ज़ामिनर जो आपके एग्ज़ाम हो रहे हैं वो ये चाहता है कि आपको अपने वर्ड्स में आपको क्या-क्या आता है, आप अपने वर्ड्स में जितना ज़्यादा दे सको बहुत अच्छी बात है। कुछ जगह पे जहाँ पे आपसे डिफाइन पूछता है, डिफाइन जायज़ सी बात है किसी ऑथर, लिटरेचर इन सबने लिखा होता है, तो डिफाइन आप वैसे कर सकते हो, बट जहाँ पे मीनिंग पूछा जाता है वहाँ पे अपना कुछ पार्ट डाल सकते हो, ठीक है, जो आपको अपने दिमाग के थ्रू अपने माइंड से लिखना है, ठीक है। तो फर्स्टली याद करेंगे ACCOUNTING क्या होता है, डिफाइन करेंगे। तो स्टार्ट हो जाओ। ACCOUNTING क्या है? Accounting is the process of identifying, measuring, recording, classifying, summarising, analysing, interpreting and communicating the financial transaction and events in monetary terms, ठीक है। ये चीज़ आप लिख लो। इसका कहने का मतलब क्या है, ठीक है, आपके जो भी अकाउंट्स के अंदर जो भी आपके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होते हैं, जो भी इवेंट्स होते हैं, इवेंट्स इन द सेंस वही चीज़ हो गया कि जो भी ट्रांजैक्शन या कुछ भी एक्टिविटी करते हो ACCOUNTING सेक्शन के अंदर इन मॉनेटरी टर्म्स में, मॉनेटरी टर्म्स में जो भी आप ट्रांजैक्शंस करते हो उस प्रोसेस में, जिसको हम किस तरीके से करते हैं, आइडेंटिफाई करके, मेजरिंग करके, रिकॉर्ड्स करके, क्लासीफाई करके, समराइज करके, एनालाइज करके, इंटरप्रेट करके एंड कम्युनिकेट करके, उस चीज़ को हम कहते हैं ACCOUNTING। अब इसको मैंने इस तरीके से पॉइंट वाइज इसलिए लिखा है ताकि आपको ईजिली याद रहे। तो एक बार दोबारा दोहराएँगे, हर कोई, हर बच्चा दोहराएगा। Accounting is the process of, बोलते जाओ जो भी लिखवाया है, बोलो। Accounting is the process of identifying, measuring, recording, classifying, summarising, analysing, interpreting and communicating the financial transactions and events in monetary terms. ठीक है, तो इस डिफाइन को आपको रटना है। ठीक है, रटना बोलूँ या समझ के बोलूँ, डिफाइन आपको सेम फॉर्मेट में रखना होता है। ठीक है, क्योंकि डिफाइन किसी लिटरेचर या ऑथर ने लिखा होता है। ठीक है, तो आप इस चीज़ को आप ये नहीं कर सकते कि अपने तरफ से डिफाइन करो कुछ। ठीक है, मीनिंग आप अपने तरफ से लिख सकते हो। तो एक्चुअल चीज़ अब ये देखो जो कि अभी आपके सामने आ रहा है, American Institute of Certified Public Accountants के थ्रू जो निकाला गया था। ठीक है, इसमें ACCOUNTING का क्या आपको बताया गया define. Accounting is the art of recording, classifying and summarising. Accounting is the art of recording, classifying and summarising in a significant manner and in terms of money, transactions and events which are in part at least of financial character and interpreting the results thereof. ठीक है, तो आप याद करो इस चीज़ को, लिख लो, नोट डाउन साथ के साथ करते रहो। ये नोट्स जो आपको दे रहा हूँ ना, ये पर्सनली बनाए हुए हैं। ठीक है, ये नोट्स आपको दे रहा हूँ मैं, बहुत मीन्स आप एग्जाम में एक्यूरेट लिख सकते हो। ठीक है, अभी जो आ रहा है ये स्कोप है, यानी कि जो भी आपने अभी रीड किया था कि accounting is the process of identifying, measuring, recording, classifying, summarising, analysing, interpreting and communicating, ये जो पॉइंट्स थे आपके ऑल ओवर आपके कितने 8 पॉइंट्स थे। इन 8 पॉइंट्स को आप स्कोप के तरह, फंक्शंस, एक्टिविटीज़ इस नाम के तरह ACCOUNTING के साथ यूज़ करके डिस्क्राइब कर सकते हो। ठीक है, तो अभी जो ये आप लिख रहे हो ये बुक की लैंग्वेज में है। इन शॉर्ट मैं आपको एक छोटा सा बता दूँगा वीडियो में। ठीक है, तो इसको आप नोट डाउन स्टार्ट कर दो। स्कोप क्या है इसके? Accounting is concerned with financial transaction and events which bring about a change in the resources और wealth, position of the business firm. Such transaction have to be identified first as and when they occur. It is not difficult because there will be proof in the form of a bill or receipt, जिसको हम कहते हैं vouchers. With the help of these bills and receipt, identification of a transaction is easy. ठीक है, मीन्स ACCOUNTING वह एक फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और इवेंट्स है जिसको हम अपने रिसोर्स पे, पोजीशन पे, अपने बिजनेस फर्म में, ठीक है, यूज़ करते हैं। किस तरीके से आपके पास, लेट सपोज आप किसी बिजनेस में काम कर रहे हो, ठीक है, आप आइडेंटिफाई कैसे करोगे कि उसके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो भी उनके साल भर में ट्रांजैक्शंस उन्होंने किए वो सही किए गए, ठीक है। उनके पास प्रूफ होता है जिसको हम वाउचर्स कहते हैं। किस तरीके का प्रूफ, बिल हो, रिसिप्ट दिया हो या जो भी चीज़ हो जिसको हम वाउचर्स कहते हैं, उस चीज़ से हम हेल्प लेके जो हम अकाउंटिंग के अंदर फंक्शंस लगाते हैं, ईजी हो जाता है आइडेंटिफाई करना कि किस तरीके का ट्रांजैक्शन साल भर में हुआ है, ठीक है। आइडेंटिफाई ईजी हो जाता है। ये सारे पॉइंट्स आप लिखते रहो ऊपर जो भी बताएं आपको। नेक्स्ट पॉइंट आप देख सकते हो, these transaction are to be measured और expressed in terms of money if not done already. Generally this problem will not arise because the statement of proof expresses the transaction in terms of money, ठीक है। Next point, the transaction which are identified and measured are to be recorded in a book called journal और in one of its subdivisions, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट भी आप लिखते रहो, ये साथ के साथ लिखते रहो, ठीक है। ये आपको बुक की लैंग्वेज भी लिखवा रहा हूँ मैं, एंड जो आपको एग्ज़ाम में लिखना है वो सॉल्यूशन भी आपको दूंगा। इवन आपको ये भी बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चंस आ चुके हैं एग्ज़ाम में, ठीक है। आपको इस चीज़ की भी प्रिपरेशन हो जाएगी कि एग्ज़ाम में कौन से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। एग्ज़ाम से पहले हर चीज़ आपको मिलेगा। 80 प्लस का गारंटी दिया है तो नोट्स बनाओ, याद करना स्टार्ट करो, गारंटेड आपके 80 प्लस आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आप लिख लिए, लिख चुके होगे the recording and classification of money transaction while will result in a most sorry mass of financial data. It is therefore necessary to summarize such data periodically in a significant and meaningful form, ठीक है। तो ये वाले लाइन आपने लिख चुकी होगी। नेक्स्ट आपका कौन सा है, the recorded transaction are to be classified with a view to group transactions of similar nature at one place. The work of classification is done in a separate book called ledger. इस पॉइंट को आप लिखते रहो, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अभी तक का जो कंसेप्ट आपको क्लियर करवा रहा हूँ, ठीक है। 17 मिनट का वीडियो है, इसके अंदर कुछ ही पॉइंट डिस्क्राइब कर सकते हैं। एक दिन में आपको पूरा डिस्क्राइब कर भी दूँ तो फ़ायदा नहीं है। आप कुछ कुछ पार्ट लेके चलते रहो, एग्ज़ाम तक आपका फुल हो जाएगा। रिवीजन भी इवन आप कर चुके होगे एग्ज़ाम से पहले एक बार, ओके। तो इन सब कंसेप्ट से आपके क्वेश्चन बन के क्या आता है, meaning and scope of accounting, ये चीज़ आपको बताना है एग्ज़ाम में, ठीक है। एग्ज़ाम में मैं आपको बता देता हूँ, ये चैप्टर ज़्यादा से ज़्यादा 6 मार्क्स या 14 मार्क्स इन दोनों में आता है। आपके 5 क्वेश्चन ऑल ओवर आते हैं, जो कि टोटल आपके 8 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आपको ओनली 5 क्वेश्चन करने होते हैं, ठीक है। 10 मार्क्स ईच।
टेन मार्क्स ईच या ट्वेंटी, सॉरी फाइव क्वेश्चन है आपके, हंड्रेड मार्क्स का होता है, यानी ट्वेंटी मार्क्स ईच के होते हैं, ठीक है। अभी जो लास्ट आपका क्वेश्चन एग्ज़ाम जो हुआ था, यानी फेब में दिसंबर वाले सेशन के बच्चों का, एक क्वेश्चन आया था सिक्स मार्क्स का, वो भी आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा कि कौन सा क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो आपको meaning and scope of accounting में क्या लिखना है, ठीक है। यहाँ पे मीनिंग पूछा है, डिफाइन नहीं पूछा, ठीक है। तो मीनिंग आप कैसे लिखोगे, accounting is just the process that helps in recording, summarising, analysing and then reporting the data which is concern with the different financial transaction that happen in a company, ठीक है। इसी के साथ आपको बता दिया था जितने भी इनके पॉइंट्स थे, आइडेंटिफाइंग, मेजरिंग, रिकॉर्डिंग, क्लासीफाइंग, इन सब के पार्ट आप लिख सकते हो। पीछे मैंने डिस्क्राइब करके बताया, बट ये है कि एग्जाम पैटर्न में आपको किस तरीके से लिखना है उस तरीके में, ठीक है। ये शॉर्ट होगा थोड़ा, बट समझने के लिए काफ़ी आप लिख सकते हो। पहला आप रिकॉर्डिंग लिखो, देन समराइज करो, then reporting and then analysis, ठीक है। इस चार पॉइंट को यहाँ पे हम थोड़ा सा डिफाइन करेंगे। देन इसके बाद एक और मेथड आपको बता दूंगा कि किस तरीके से आपको एग्जाम में प्रेजेंट करना है, ठीक है। फर्स्टली जो आपके आंसर शीट आते हैं, आंसर शीट पे लेट सपोज आपसे क्वेश्चन पूछ लिया meaning and scope of accounting, ठीक है। तो आप कैसे करोगे उसको, ये देखो वीडियो में। एनालिसिस का पार्ट यहाँ पे ख़त्म हो गया, चार पॉइंट्स आपको बोला मैंने जहाँ पे यहाँ तक करने हैं। उसके बाद एग्ज़ाम में आपसे पूछता है meaning and scope of accounting, six marks में पूछेगा या फोर्टीन मार्क्स में, दैट्स इट, ठीक है। ज़्यादा का नहीं पूछते हैं क्योंकि आपके सेवन ऑल ओवर यूनिट है, हर यूनिट से एक ना एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, दिख जाएगा एग्जाम में, ठीक है। एंड मोस्ट प्रोबेबल ये है आपके थ्योरिटिकल पार्ट ज़्यादा है एंड प्रैक्टिकल पार्ट कम है, तो ज़्यादा से ज़्यादा अभी बता दे रहा हूँ मैक्स टू मैक्स दो क्वेश्चन जो होंगे आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन होंगे, यानी न्यूमेरिकल, बाकी आपके थ्योरेटिकल पार्ट होंगे। तो अगर आपको थ्योरी अच्छे से आता है थ्योरी करो, अगर प्रैक्टिकल आता है तो प्रैक्टिकल करो, ठीक है। बट प्रैक्टिकल दो क्वेश्चन आते हैं, ऑल ओवर आपको करना है, ठीक है। तो जैसा कि आपको बता रहा था, अगर आपसे क्वेश्चन पूछते हैं meaning and scope of accounting, आपको किस तरीके से प्रेजेंट करना है एग्जाम में। फर्स्टली आप डिफाइन करोगे, डिफाइन आपको बता चुका था कि क्या था। Accounting is the process of identifying, measuring, recording, classifying, summarizing, analyzing, interpreting and communicating the financial transaction and events in monetary terms, ठीक है। देन इसके बाद American Institute of Certified Public Accountant वाला जो आपको बताया था, यानी कि accounting is the art of recording, classifying and summarising in a significant manner and in terms of money transaction and events which are in part at least of financial characters and interpreting the results thereof, ठीक है। ये चीज़ लिख के देन नॉर्मल मीनिंग जो आपको अभी जस्ट लास्ट में बताया है, ठीक है, जिसमें आपको लिखवाया था accounting is just the process that helps in recording, summarising, analysing and then reporting the data which is concerned with the different financial transaction that happen in a company. ठीक है, तो ये नॉर्मल मीनिंग आप लिख सकते हो या फिर अपने दिमाग से भी जो आपको हो वो आप लिख सकते हो, ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं है कि डिट्टो छापना होता है। ठीक है, देन उसके बाद जो आपको फोर पॉइंट्स अभी जस्ट बताया था, recording, summarise, reporting and analysis, इसको डिस्क्राइब कर दो। फर्स्टली आप बुलेट्स में बता दो कि कौन से पॉइंट होते हैं, देन उसको डिस्क्राइब करो, अच्छे मार्क्स गेनिंग रहते हैं इस तरीके से फॉर्मेट। ठीक है, ये आपको एक मैं आंसर शीट भी दिखा दूंगा कि किस तरीके से प्रेजेंट करते हैं, बट अभी नहीं, एग्जामिनेशन से कुछ टाइम पहले। ओके, तो अभी तक इस कंसेप्ट से आपके क्या-क्या क्लियर हो गए। डिफाइन अकाउंटिंग, ठीक है, book keeping and accountancy next concept में देख लेंगे। ठीक है, यानी कि नेक्स्ट क्लास कल। उसके साथ accounting involves a series of activities, list them. आपको बता दिया कि कौन-कौन से इनके अकाउंटिंग एक्टिविटीज़ हैं, इंटरप्रेटिंग, एनालाइजिंग, समराइजिंग, रिकॉर्डिंग, क्लासीफाइंग, ये सारे इनके एक्टिविटीज़ ही हैं। ओके, देन हम आगे बढ़ते हैं कि अकाउंटिंग के ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या हैं। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव्स के काफ़ी बिग बिग पॉइंट दे रखे हैं, बट इन शॉर्ट आपको दे दूंगा ये फाइव पॉइंट्स। ये फाइव पॉइंट्स लिख दो आप, इनफ है अकाउंटिंग ऑब्जेक्टिव्स के लिए। जो कि पहला पॉइंट है आपका, accounting helps in the facilitation of systematic management of financial data and records of transaction. Accounting helps in the facilitation of systematic management of financial data and records of transaction. लिखते जाओ साथ के साथ, इस वजह से मैंने बोल दिया था रजिस्टर एंड पेन ले लो साथ में। ठीक है, साथ के साथ नोट डाउन आप करते रहोगे, अच्छी बात है। ठीक है, accounting provides a particular idea about the possibility of company expressing profits और लॉस। ठीक है, next point, accounting also helps in the management process and assists in decision making. ठीक है, डिसीजन मेकिंग, मैनेजमेंट प्रोसेस जो भी होता है असिस्ट करते हैं डिसीजन मेकिंग के लिए, अकाउंटिंग उसमें हेल्प करता है। ठीक है, accounting is a great help help when it comes to the evaluation of the employees by increasing their work efficiency. ठीक है, तो लास्ट पॉइंट भी आप लिख लो, accounting is a major contribution when it comes to the prevention of fraud and profit risk. ठीक है, so thanks for watching this video. आप सभी अच्छा कर रहे होगे, एट्टी प्लस मार्क्स लाने हैं तो घर पे सेफ रहो, स्टडी करते रहो, क्योंकि पढ़ाई तो अभी बाकी है मेरे दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट हो गई स्टैट्स।